नशे में धुत दबंगों को टोकना सिपाहियों को पड़ा भारी। दबंग ने सिपाहियों से जमकर की गाली गलौज और अभद्रता। पुलिस से बदतमीजी, गाली गलौज और अभद्रता का वीडियो सोशल मीडिया पर हुआ वायरल। बेधड़क होकर अत्याधुनिक हथियारों से फायरिंग करते हुए 3 युवकों का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें घर की छत से 3 युवक अत्याधुनिक हथियारों से कर रहे हैं फायरिंग।
कानपुर के थाने में थर्ड डिग्री का वीडियो हुआ वायरल। सचेंडी एसओ ने मानवाधिकारों को ताक पर रखकर की युवक की पिटाई। थाने में पुलिस ने युवक को खंभा पकड़ाकर बेरहमी से पीटा। युवक चिल्लाता रहा, यशो शेष नारायण पांडे उसे पीटते रहे।
एटा नगर पालिका में एक दर्जन से अधिक सभासदों ने आरई को जमकर पीटा। मारपीट का वीडियो हुआ सोशल मीडिया पर वायरल। कर्मचारी ने सभासद से की थी अभद्रता। घोर लापरवाही से नाराज और आक्रोशित सभासदों ने पीटा। जन्म व मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं बनाने का है आरोप। नगरपालिका के बाबू को हटाकर प्राइवेट कर्मचारियों को सौंपा है जन्म व मृत्यु प्रमाण पत्र बनाने का जिम्मा।
मेरठ में बर्थडे सेलिब्रेशन के दौरान हंगामे की तस्वीरें आई सामने। रेस्टोरेंट संचालक पर युवक को बंधक बनाकर पीटने का आरोप। आरोपियों ने मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर किया वायरल। एक आरोपी गिरफ्तार, अन्य आरोपियों की तलाश में जुटी पुलिस। नौचंदी थाना क्षेत्र के डगआउट रेस्टोरेंट की घटना। मुजफ्फरनगर में मंडी कोतवाली क्षेत्र की ट्रांसपोर्ट नगर पुलिस चौकी के पास ढाबे पर मारपीट। मामूली विवाद में गई एक ढाबा कर्मचारी की जान। शराब पीने को लेकर आपस में भिड़ गए थे ढाबा कर्मचारी। आरोपी को पुलिस ने किया गिरफ्तार।
कन्नौज में फिल्मी अंदाज में पिता की हत्या कर खुद पुलिस को सूचना देकर बुलाने वाले बेटे से पुलिस ने की पूछताछ। बेटे ने कबूल किया जुर्म। बेटा अपने शराबी पिता की गाली गलौज से था परेशान, जिसके बाद उसने पिता की गला दबाकर की थी हत्या। गला दबाकर हत्या करने के बाद पुत्र ने पिता के शव को फिल्मी अंदाज में पेड़ पर लटका दिया था और खुद पुलिस को फोन करके बुलाया, जिससे किसी को उस पर शक न हो। नोएडा फेज 2 में पुलिस और बदमाशों के बीच हुई मुठभेड़। पुलिस की गोली से 2 बदमाश हुए घायल। पुलिस का कहना है कि दोनों बदमाश नोएडा सेक्टर 83 के पास ई रिक्शा लूटकर भाग रहे थे, जिसके बाद पीड़ित ने 112 नंबर डायल कर पुलिस को किया था सूचित। नोएडा में पुलिस ने ब्रांडेड कंपनी के नाम पर फर्जी शर्ट बनाकर ऑनलाइन बेचने वाली कंपनी पर मारा छापा, उसे सील किया। इस कंपनी से 1,50,000 पैक शर्ट और 15,000 खुली शर्ट और भारी मात्रा में वजन कम करने और सेक्स पावर बढ़ाने वाली दवाइयां भी बरामद हुई।
झांसी के गुमनावारा में 3 साल की बच्ची का रेप के बाद कत्ल कर दिया गया। 3 दिन पहले घर के बाहर उसका किडनैप किया गया था। फिलहाल पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है।
पुलिस ने गोदाम से केमिकल ऑयल से भरे 65 ड्रम बरामद किए। जिला आपूर्ति अधिकारी ने इन ड्रमों और मिले 2 टोकरों को जब्त करके पुलिस कस्टडी में दे दिया है। पुलिस ने गोदाम से केमिकल ऑयल से भरे 65 ड्रम बरामद किए। जिला आपूर्ति अधिकारी ने इन ड्रमों और मिले 2 टोकरों को जब्त करके पुलिस कस्टडी में दे दिया है।
अयोध्या मामले पर सुरक्षा व्यवस्था को मद्देनजर रखते हुए सीएम योगी ने अपने आवास से की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, लिया सुरक्षा का जायजा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ डीजीपी, मुख्य सचिव, अपर मुख्य सचिव गृह समेत तमाम अफसर मौजूद थे। तो वहीं दूसरी तरफ से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में जिले के अधिकारी, कमिश्नर, एसपी, आईजी और एडीजी मौजूद रहे। सीएम ने अयोध्या के मद्देनजर एहतियातन उठाए जाने वाले कदम के साथ साथ लापरवाही बरतने वाले अफसरों को भी दी हिदायत। कहा कि अगर किसी ने लापरवाही की तो कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
अयोध्या फैसले को लेकर राम जन्मभूमि जाने वाले सभी मार्गों को पूर्ण रूप से किया गया बंद। टेढ़ी बाजार से दोपहिया और चार पहिया वाहनों को भी रोका गया। अयोध्या मामले में कोर्ट के फैसले से पहले केंद्र ने राज्यों से अलर्ट रहने को कहा। राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद भूमि विवाद मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले केंद्र सरकार ने सभी राज्यों से अलर्ट रहने और संवेदनशील क्षेत्रों में सुरक्षा सुनिश्चित करने को कहा। Uttar Pradesh में कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए मंत्रालय ने अर्धसैनिक बलों की 40 कंपनियां राज्य में भेजी। अयोध्या मामले में सुप्रीम कोर्ट का फैसला 17 नवंबर से पहले आने की संभावना।
अयोध्या मामले पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के इंतजार में गाजियाबाद में भी सुरक्षा व्यवस्था सही रहने को लेकर एडीजी जोन प्रशांत कुमार ने बैठक की।
अयोध्या पर फैसले से पहले गृह मंत्रालय ने जारी की एडवाइजरी। सूत्रों के हवाले से खबर, गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों को एडवाइजरी की जारी, सभी राज्यों को अलर्ट रहने की एडवाइजरी जारी। अयोध्या मामले पर संभावित फैसले को लेकर प्रशासन पूरी तरह मुस्तैद, जमीन से लेकर आसमान तक की जा रही है निगरानी। कानपुर में एयर सर्विलांस के जरिए रखी जा रही है नजर। आईआईटी की मदद से कानपुर प्रशासन ने शहर के मुख्य चौराहे पर लगाया एयर स्टैक बैलून।
एलएलएम छात्रा के यौन शोषण के मामले में जेल में बंद पूर्व गृह मंत्री स्वामी चिन्मयानंद की जमानत अर्जी पर इलाहाबाद हाई कोर्ट में सुनवाई आज। सुनवाई में यूपी सरकार पीड़ित छात्रा की तरफ से करेगा जवाब दाखिल। जवाब दाखिल होने और दलीलें पूरी होने पर अदालत इस मामले में आज फैसला भी सुना सकता है।
दिल्ली तीस हजारी कोर्ट में वकीलों और पुलिस के बीच मारपीट के विरोध में प्रदेश भर में वकील करेंगे हड़ताल। यूपी बार काउंसिल ने वकीलों से न्यायिक कार्य से विरत रहने का आह्वान किया। देश भर के वकील विरोध दिवस मनाएंगे। यूपी बार काउंसिल की मांग है कि घायल वकीलों को 10 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाए, साथ ही दोषी पुलिसकर्मियों के खिलाफ 3 महीने में जांच पूरी की जाए। गेस्ट हाउस कांड को लेकर मुलायम सिंह पर मुलायम हुई मायावती, केस वापसी की दी अर्जी।
सीएमएस लखनऊ की अनोखी पहल, दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने किया उद्घाटन। ई देशों के मुख्य न्यायाधीश भी हुए शामिल, कई देशों के जज भी हुए शामिल। दुनिया में सामंजस्य स्थापित करना मकसद, सहमति से हो विवादों का निपटारा। लखनऊ में कार्यक्रम का दूसरा चरण, लखनऊ में ही होगा कार्यक्रम का समापन। बाराबंकी पहुंचे बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी। जीआईसी ऑडिटोरियम में आयोजित एबीवीपी के प्रतिभा सम्मान समारोह में की शिरकत। प्रतिभाशाली छात्र छात्राओं को किया सम्मानित। स्कूल में टैबलेट बांटने की प्रक्रिया जल्द की जाएगी शुरू। Uttar Pradesh के मथुरा में 2016 में हुए जवाहर बाग हत्याकांड के मुख्य 3 आरोपियों को मिली जमानत। बीजेपी नेता सुप्रीम कोर्ट में वकील अश्विनी उपाध्याय ने जताई निराशा। कहा सीबीआई की कमजोर तख्ती के चलते आरोपियों को मिली जमानत। अश्विनी उपाध्याय ने ही डाली थी पीआईएल। श्रीकांत शर्मा के नोटिस पर अजय लल्लू का बयान। ABP Ganga पर बोले कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय लल्लू, कहा माफी मांगने का सवाल ही नहीं उठता, हर कानूनी लड़ाई को है तैयार। श्रीकांत शर्मा ने भेजा है मानहानि का नोटिस, एक हफ्ते में माफी मांगने का दिया अल्टीमेटम। मेरठ कोर्ट में इंस्पेक्टर लक्ष्मी ने किया सरेंडर। 70 लाख के गबन में आरोपी हैं लक्ष्मी चौहान। गबन के बाद से फरार चल रही थी लक्ष्मी सिंह। गाजियाबाद पुलिस ने घोषित किया था इनाम। लक्ष्मी के खिलाफ 25,000 का इनाम किया गया था घोषित। कोर्ट ने 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा। पीएफ घोटाले में जांच जारी। आरोपी एपी मिश्रा को उनके घर ले जाया गया। फाइलें बरामद करने के लिए लाया गया घर। 3 दिन की रिमांड पर हैं एपी मिश्रा। निवेश की फाइल पर मिश्रा ने किए थे दस्तखत। रिटायरमेंट से ठीक एक दिन पहले दिया अनुमोदन। बिजली विभाग में हुए पीएफ घोटाले को लेकर कानपुर में कांग्रेस नेताओं ने किया प्रदर्शन। कांग्रेसियों ने घोटाले के लिए योगी सरकार को ठहराया जिम्मेदार। ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा का पुतला फूंका। प्रदेश सरकार के खिलाफ कांग्रेस सड़कों पर उतरकर करेगी बड़ा आंदोलन। प्रदेश सरकार के खिलाफ कांग्रेस सड़कों पर उतरकर करेगी बड़ा आंदोलन। सिद्धार्थनाथ सिंह ने अयोध्या पर आने वाले फैसले के मद्देनजर अपील करते हुए कहा कि जब तक फैसला नहीं आ जाता तब तक कोई भी टिप्पणी ना की जाए। सिद्धार्थनाथ सिंह ने अयोध्या पर आने वाले फैसले के मद्देनजर अपील करते हुए कहा कि जब तक फैसला नहीं आ जाता तब तक कोई भी टिप्पणी ना की जाए।
जिला पंचायत चुनाव में भी खिला कमल का फूल। 9 जिला पंचायत अध्यक्षों की कुर्सी पर भाजपा का कब्जा। कांग्रेस बोली पेश किए जा रहे हैं गलत आंकड़े। 9 नवंबर को होने जा रहे उत्तराखंड स्थापना दिवस की तैयारियां तेज। मंत्री धन सिंह रावत ने ली बैठक। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह करेंगे कार्यक्रम में शिरकत। उत्तराखंड के राज्यसभा सांसद अनिल बलूनी है बीमार। बलूनी की अनुपस्थिति में भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा बलूनी के गांव जाकर इगास बग्वाल मनाएंगे। बलूनी ने पलायन को लेकर शुरू की थी मुहिम। हाईकोर्ट ने सरकारी कर्मचारियों और अधिकारियों को सस्ती बिजली देने के मामले पर की सुनवाई। हाईकोर्ट ने इस मामले में राज्य सरकार को जारी किया नोटिस, श्वेत पत्र पेश करने को कहा। महादेवी कन्या पाठशाला में यूजीसी के 45 लाख के गबन पर हाईकोर्ट ने राज्य सरकार, यूजीसी और तत्कालीन सचिव समेत प्रिंसिपल को भी जारी किया नोटिस। उधम सिंह नगर में पुलिस ने की बड़ी कार्रवाई। फर्जी तरीके से मुआवजा लेने के आरोप में पुलिस ने 3 और आरोपी किसानों को किया गिरफ्तार। पुलिस ने तीनों किसानों को एसआईटी को सौंपा। आरोप है कि इन किसानों ने जमीन के लैंड यूज बैकडेट में कराकर ज्यादा मुआवजा हासिल किया था। बीसीसीआई के नवनिर्वाचित उपाध्यक्ष महिम वर्मा देहरादून पहुंचे। इस दौरान उन्होंने क्रिकेट खिलाड़ियों से की मुलाकात। महिम वर्मा ने कहा, उत्तराखंड में खेलों के लिए अच्छा माहौल है।
नोटबंदी के 3 साल पूरे होने पर अर्थव्यवस्था कमजोर होने के खिलाफ कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने किया प्रदर्शन। एनएसयूआई कार्यकर्ता आरबीआई का करेंगे घेराव, पुलिस ने किया लाठीचार्ज।
महोबा सब्जी मंडी में जिला प्रशासन ने की छापेमारी। प्याज को उचित दाम पर न बेचने पर कार्रवाई के दिए निर्देश। महोबा में 80 रुपए किलो बिक रही है प्याज।
अयोध्या से परिक्रमा करके लौट रहे श्रद्धालुओं से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली की पीछे से आ रही टैंकर से हुई टक्कर, एक श्रद्धालु की मौत।
नोएडा में चलती कार में लगी अचानक आग। जलती हुई कार को देखने के लिए लोगों की लगी भीड़। दमकल की गाड़ी पहुंचने से पहले ही कार जलकर हुई खाक। थाना इकोटेक 1 की घटना। हमीरपुर जिले में शिक्षा विभाग की बड़ी लापरवाही। आयरन की गोलियां खाने से आधा दर्जन से ज्यादा सरकारी जूनियर स्कूल के बच्चे पड़े बीमार। एक बच्चे की मौत। गुस्साए परिजनों ने किया हंगामा। अधिकारियों ने दिया कार्रवाई का आश्वासन।
कानपुर के संचेड़ी थाना क्षेत्र के वीडियो पर एसपी ग्रामीण प्रद्युमन सिंह ने बताया कि मामले की जांच की जा रही है। किन परिस्थितियों में युवक की पिटाई की जा रही है, इसकी जांच की जा रही है। जो भी दोषी पुलिसकर्मी होगा उस पर कार्रवाई की जाएगी। चाइना में हुए कोनोइंग कायाकिंग वाटर स्पोर्ट्स में कांस्य पदक जीतकर लौटी अंतर्राष्ट्रीय महिला खिलाड़ी पूजा चौहान ने सरकार से उनको आज तक कोई मदद नहीं मिलने पर खिलाड़ियों की अनदेखी का आरोप लगाया है। देवोत्थान एकादशी को वाराणसी के गंगा घाट श्रद्धालुओं की भारी भीड़, भक्तों ने गंगा स्नान और ध्यान कर मोक्षदायिनी से मांगा आशीर्वाद।
जोशीमठ बद्रीनाथ धाम में शुरू हुई बर्फबारी। बर्फबारी के बाद बद्रीनाथ धाम में पड़ रही है कड़ाके की ठंड। तापमान में भी आई भारी गिरावट।
श्रृंगवेरपुर में आयोजित होने वाला राष्ट्रीय रामायण मेला आज से होगा शुरू। राष्ट्रीय रामायण मेले का यह 30वां आयोजन है। 8 से 12 नवंबर तक चलने वाले इस रामायण मेले का शुभारंभ यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य करेंगे, जबकि समापन खुद सीएम योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया जाएगा। मुंबई में रेलवे ने यात्रियों का ध्यान आकर्षित करने के लिए मृत्यु के भगवान यमराज की ड्रेस में एक आरपीएफ जवान को किया तैनात। आरपीएफ जवान यमराज के रूप में लोगों को सुरक्षा, जागरूकता, जानकारी प्रदान कर रहा है और उन्हें पटरियों पर चलने से रोक भी रहा है। महाराष्ट्र में सरकार बनाने के लिए सिर्फ कल तक का वक्त, एनसीपी बोली राष्ट्रपति शासन लागू करवाना चाहती है बीजेपी। एनसीपी के वरिष्ठ नेता नवाब मलिक ने भी ट्वीट कर बीजेपी पर लगाया आरोप, बोले महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लागू कर शाह और मोदी चलाना चाहते हैं सरकार। शिवसेना प्रवक्ता संजय राउत ने आज फिर ट्वीट करके बीजेपी पर कसा तंज। संजय राउत ने गीता का संदेश ट्वीट करते हुए कहा कि कोई दीनता नहीं चाहिए, चुनौतियों से भागना नहीं बल्कि जूझना जरूरी है। पीएम मोदी, अमित शाह और वेंकैया नायडू ने लाल कृष्ण आडवाणी को घर पर जाकर दी जन्मदिन की बधाई। तीस हजारी कोर्ट में हिंसक झड़प के दो और वीडियो सामने आए हैं। वीडियो में कुछ लोग महिला पुलिस अफसर मोनिका भारद्वाज के आसपास सुरक्षा घेरा बनाते हुए भीड़ से बाहर निकालकर ले जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं दूसरे वीडियो में भारद्वाज हिंसा रोकने के लिए वकीलों के सामने हाथ जोड़ रही हैं। वीडियो के आधार पर आरोप लग रहे हैं कि महिला अफसर और उनके स्टाफ के साथ बदसलूकी हुई है।
करतारपुर कॉरिडोर को लेकर पाकिस्तान सरकार की तरफ से जारी वीडियो में आतंकी भिंडरावाले की तस्वीर का इस्तेमाल करने पर विदेश मंत्रालय ने जताया ऐतराज। पाकिस्तान को जताया विरोध। भारत ने पाकिस्तान को विवादित वीडियो हटाने को कहा। कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू को पाकिस्तान जाने की सरकार ने दी सशर्त अनुमति। विदेश मंत्रालय को तीसरा खत लिखने के बाद मिली इजाजत। 9 नवंबर को करतारपुर गलियारे के उद्घाटन पर पाक सरकार ने सिद्धू को दिया था न्योता। कार्यक्रम में पूर्व पीएम मनमोहन सिंह और पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह भी जाएंगे।
लालू यादव की जमानत याचिका पर आज झारखंड हाईकोर्ट में होगी सुनवाई, जबकि लालू यादव को इससे पहले देवघर ट्रेजरी मामले में जमानत मिल चुकी है। कल करतारपुर कॉरिडोर का उद्घाटन होना है, लेकिन पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। पाकिस्तान की फायरिंग में सेना का एक जवान भी शहीद हो गया।
देर रात 2:30 बजे के करीब पाकिस्तान की ओर से फायरिंग की गई। पाकिस्तान ने फायरिंग में भारत के अग्रिम चौकियों को निशाना बनाया। ये फायरिंग जम्मू कश्मीर के कृष्णा घाटी में की गई। लगातार दूसरे साल नवंबर की शुरुआत में ही कश्मीर में बर्फबारी का दौर शुरू हुआ। कश्मीर घाटी को जोड़ने वाले सारे रास्तों पर बर्फ ने ब्रेक लगा दी है। श्रीनगर की सड़कों पर जमी बर्फ और फंसे वाहनों को हटाने में नगर निगम कर्मचारी जुट गए। श्रीनगर में करीब 100 जगहों पर पेड़ भी गिरे हैं।
राजकोट T20 में इंडिया की शानदार जीत, 8 विकेट से बांग्लादेश को हराया। रोहित शर्मा ने 43 गेंद पर बनाए 85 रन, 1-1 से सीरीज में की बराबरी। भारत ने 2 विकेट पर बनाए 154 रन। भारत और बांग्लादेश के बीच 3 मैचों की T20 series का दूसरा मुकाबला। भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का किया फैसला। मैच जीतकर सीरीज बराबर करने उतरी टीम इंडिया को मिला 100।
ऑस्ट्रेलिया की शीर्ष महिला फुटबॉल खिलाड़ी अब पुरुष खिलाड़ियों के समान कमाएंगी, जिसका मकसद देश की राष्ट्रीय टीमों के बीच लैगिंग वेतन और अंतर को खारिज करना है। ऐसा 4 साल के करार के बाद संभव हुआ है। महिला टीम को अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के लिए बिजनेस यात्रा की क्लास करने की भी अनुमति दी जाएगी, जैसा कि पुरुष करते हैं। साथ ही जहां तक कोचिंग की बात है तो वो भी पुरुष टीम के समान मानक पर लाया जाएगा। क्रिकेट की दीवानगी ने एक पाकिस्तानी जोड़े को सोशल मीडिया पर फेमस कर दिया है। उन्होंने अपनी शादी के खास दिन भी क्रिकेट अपडेट लेने का मौका नहीं गंवाया। वायरल तस्वीर में दोनों रस्म के दौरान मैच देख रहे हैं। पाकिस्तानी जोड़े की मैच देखते हुए तस्वीर तेजी से वायरल हो रही है। यही नहीं, आईसीसी ने भी इस सुपर फैन की फोटो शेयर करते हुए उनकी तारीफ की।
मूडीज ने भारतीय इकोनॉमी की ग्रोथ से जुड़े जोखिमों को देखते हुए भारत की रेटिंग घटाई। मूडीज का अनुमान मार्च 2020 में खत्म होने वाले वित्त वर्ष के दौरान बजट घाटा जीडीपी का 3.7% तक रह सकता है।
रोहित शेट्टी ने खरीदी 3 करोड़ की लैम्बोर्गिनी, 3.6 सेकंड में पकड़ती है 0 से 100 की स्पीड। नई लैम्बोर्गिनी उरुस के साथ रोहित ने अपनी तस्वीर Instagram पर शेयर की। रजनीकांत की नई फिल्म दरबार का मोशन पोस्टर आ गया है। सुपरस्टार रजनीकांत इसमें धमाकेदार अंदाज में दिख रहे हैं। पोस्टर आउट होने पर सलमान खान ने कहा, एकमात्र सुपरस्टार आप। हेमा सरदेसाई ने किया अनु मलिक का बचाव, तो भड़क गई नेहा भसीन और सोना महापात्रा। सोना महापात्रा ने अपने ट्वीट में लिखा कि पीड़ित दोषी को मारना ठीक नहीं है और यही कारण है कि नाबालिग और उनके परिवार तो शिकायत तक नहीं करते। बीमार मूर्ख महिला। ऋषि कपूर ने वकीलों और पुलिस के बीच झड़प पर कहा, वाह रे दिल्ली, पुलिस मांगे सुरक्षा, वकील मांगे न्याय, पब्लिक मांगे ऑक्सीजन। देख तेरे इंसान की हालत क्या हो गई भगवान, कितना बदल गया इंसान।
Queen of pop Usha Uthup आज अपना 72वां जन्मदिन मना रही हैं। उषा ने अब तक 8 विदेशी और 17 भारतीय भाषाओं में गाना गा चुकी हैं। सूत्रों के मुताबिक फिल्म मेकर फराह खान सत्ते पे सत्ता का रीमेक बनाने जा रही हैं। कहा जा रहा है कि रीमेक में अमिताभ बच्चन और हेमा की जगह ऋतिक रोशन और अनुष्का शर्मा लेंगे। फिल्म मेकर राकेश रोशन ने एक लंबी जंग के बाद अपनी कैंसर की बीमारी से जंग जीत ली है। हाल ही में राकेश रोशन ने अपने फिल्म से जुड़ी कई बातें की हैं, जिसमें उन्होंने बताया कि उनकी बीमारी को जानकर ऋतिक ने क्या रिएक्शन दिया था। आयुष्मान खुराना की फिल्म बाला रिलीज हो गई है। फिल्म को अच्छी ओपनिंग मिली है। अपने कंटेंट और कलाकारों के दम पर बाला ने अपने समीक्षकों का दिल जीत लिया है। सोशल मीडिया पर स्क्रीनिंग के बाद से ही फिल्म की खूब तारीफें हो रही हैं। आयुष्मान खुराना के साथ फिल्म में भूमि पडनेकर और यामी गौतम मुख्य भूमिकाओं में हैं। फिल्म बाला के रिलीज होने से पहले कई सितारे भी फिल्म स्क्रीनिंग के लिए पहुंचे और सितारों को भी ये फिल्म खूब पसंद आई। समीक्षकों ने फिल्म को 4 स्टार दिए हैं। मनोरंजन के साथ ही फिल्म के जरिए एक संदेश देने की कोशिश की गई है। फिल्म बाला के पहले ही दिन 9 से 10 करोड़ की कमाई करने की उम्मीद है। टाइगर श्रॉफ का डांस वीडियो हुआ वायरल। फिल्म वॉर के घुंघरू सॉन्ग पर किया जबरदस्त डांस। डांस वीडियो से अपने आदर्श ऋतिक रोशन को दिया ट्रिब्यूट। टाइगर श्रॉफ के इस डांस को हजारों व्यूज मिल चुके हैं। घुंघरुओं को ऋतिक रोशन और वाणी कपूर पर फिल्माया गया था। दोनों ने अपने डांस से खूब धमाल मचाया था।
केबीसी में गुजरात के राजकोट से आई शाहिदा चंद्रन ने अमिताभ को बताया कि दूसरे धर्म के लड़के से शादी करने की वजह से उनके परिजनों ने उनसे 25 साल से बात नहीं की। ये बात सुनकर अमिताभ ने परिजनों से हाथ जोड़कर निवेदन किया कि वो शाहिदा को अपना लें। हिंदी फिल्म प्रोड्यूसर किरण राव 7 नवंबर को 45 साल की हो गई। किरण का जन्म तेलंगाना में हुआ था और उन्होंने बॉलीवुड की सुपरहिट फिल्म लगान से अपना करियर स्टार्ट किया था। बॉलीवुड एक्ट्रेस दिया मिर्जा को हाल ही में उनके एक सैलून के बाहर देखा गया। दिया मिर्जा ने ब्लू टॉप के साथ डेनिम पहनी हुई थी। उनका लुक बिल्कुल अलग था। वो इस लुक में बेहद खूबसूरत लग रही थी।
बॉलीवुड कोरियोग्राफर टेरेंस लुइस ने फिल्मों और कई डांस रियलिटी शोज में लोगों के डांसिंग टैलेंट को परखा है। हाल ही में टेरेंस ने रियलिटी शोज के कंटेस्टेंट्स के बारे में बेहद शॉकिंग बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि शो जीतने के लिए कंटेस्टेंट्स पैसे लगाते हैं। हाल ही में दिए एक इंटरव्यू में सैफ अली खान ने कहा है कि पापा के निधन के बाद पटौदी पैलेस किराए पर चला गया था। इसके बाद मैंने जो भी अपनी फिल्मों से कमाया था उस पैसे से पटौदी पैलेस वापस ले लिया।
बॉलीवुड मेगा स्टार अमिताभ बच्चन ने इंडस्ट्री में अपने 50 साल पूरे कर लिए। इस गोल्डन जुबली पर अभिषेक बच्चन ने अमिताभ की एक black and white photo share की है। फोटो के साथ उन्होंने पापा के लिए एक स्पेशल नोट भी लिखा है। फिल्म क्रिटिक और controversial personality Kamal Rashid Khan Bigg Boss का हर सीजन फॉलो करते हैं। KRK ने सिद्धार्थ शुक्ला को विनर बताया और wild card contestant Arhaan Khan को शेख चिल्ली कहा।
प्रियंका चोपड़ा अपनी आने वाली फिल्म the white tiger की शूटिंग के लिए राजधानी दिल्ली में है। इस दौरान प्रियंका खाने की चीजों का उठा रही हैं जमकर लुत्फ। प्रियंका की दिल्ली में पान खाते हुए तस्वीर सोशल मीडिया पर आई सामने।
आप देख रहे हैं ABP Ganga, खबर आपकी, जुबां आपकी।